चलिए तो बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल है main feature of business transaction is. Business transaction की जो मेन फीचर्स हैं वो क्या हैं? It involves an economic activity, it results in a change in the financial position of the firm, change must be capable of being expressed in terms of money. Change जो है वो आपका मनी के टर्म्स में एक्सप्रेस किए जाने योग्य है। बताइए इनमें से क्या है आपका, या फिर ऑल ऑफ the above, इनमें से कौन सा फीचर जो बिजनेस ट्रांजैक्शन में होता है? तो ऑब्वियसली ये पूरी की पूरी डेफिनेशन लिख दी बिजनेस ट्रांजैक्शन की तोड़ तोड़ के कि बिजनेस ट्रांजैक्शन के अंदर इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, आपकी फाइनेंशियल पोजीशन फर्म की चेंज हो जाती है और इन टर्म्स ऑफ मनी उसको एक्सप्रेस किया जाता है। तो ये सारे सारे जो फीचर हैं वो किसके हैं? आपके बिजनेस ट्रांजैक्शन के। तो your answer is D, all of the above. अगला, current liabilities do not include, इसमें से करंट लायबिलिटीज में क्या नहीं आता। अब इस सवाल को रखने का पर्पस क्या था? तो पहला तो ये एग्जाम में पूछा हुआ है, दूसरा अगेन इसके अंदर एक नया टर्म है जो आपको पता होना चाहिए। आइए बात करेंगे, सबसे पहले बिल पेबल, दूसरा क्रेडिटर्स, तीसरा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस और चौथा आता है आपका debentures. अब सर ये तीन बातें तो समझ में आ गई, debentures क्या होता है? तो debentures एक बहुत ब्रॉड कॉन्सेप्ट है जो कि आप पढ़ेंगे अपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर, इसको डिटेल के अंदर, बट फिलहाल टर्म को हम समझ लेते हैं कि debentures होता क्या है। तो जब भी कोई कंपनी, अब हम प्रोप्राइटर की बात नहीं कर रहे, पार्टनरशिप की बात नहीं कर रहे हैं, मैं एग्जैक्टली वर्ड लिख रहा हूं कंपनी। कोई कंपनी है प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड कंपनी है, उस कंपनी को अगर डेट चाहिए होता है, क्या चाहिए होता है? डेट। डेट बोले तो उधार, डेट का मतलब क्या है? उधार। तो कंपनी को उधार चाहिए होता है तो कंपनी के पास एक ऑप्शन होता है कि वो उधार ले सकती है इन फॉर्म ऑफ debentures. अब सर ये होता क्या है debentures इन फॉर्म ऑफ, मतलब कि कंपनी जो है वो पैसा मार्केट से बोरो करती है। कंपनी पैसा किससे बोरो करती है? मार्केट से। अब मार्केट से कैसे बोरो करती है? तो आपने टर्म सुना होगा एक शेयर का। तो शेयर तो एक टर्म हो गया जहां पे वो क्या करती है, शेयर इशू करती है पब्लिकली या फिर अपने क्लोज लोगों को, और उनको बोलती है भैया शेयर्स खरीदो, इसके बदले हमें पैसा दो, उस पैसे को हम अर्न इन्वेस्ट करेंगे, उससे जो अर्न करेंगे फिर शेयर होल्डर्स को उसका जो बेनिफिट है वो बांट देंगे। ठीक है सर। एक और दूसरा तरीका होता है, शेयर्स जो है वो आपके ओपन में उसको लिस्ट करवाया जा सकता है स्टॉक एक्सचेंज के अंदर, और स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट करने के बाद ओपन फॉर ऑल उसके प्लेटफॉर्म पे उसको रिलीज किया जा सकता है। इसको आप आईपीओ बोलते हो, इनिशियल पब्लिक ऑफर, या फिर आगे बोलते हैं हम एफपीओ। ये टर्म जितना समझ में आ रहा हो ठीक है, ना समझ में आ रहा हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आगे की हम हाईफाई बातें कर रहे हैं। ठीक है, अच्छा जी, तो मोटा मोटा मतलब क्या हुआ कि कंपनी को अगर पैसा मार्केट से उठाना है तो उसके पास दो तरीके हैं, एक है शेयर्स, एक है debentures. अब इसमें फर्क क्या होता है कि कंपनी अगर शेयर्स इशू करती है तो जिन लोगों ने शेयर्स खरीदे वो एक प्रकार के कंपनी के क्या बन जाते हैं, ऑनर्स बन जाते हैं। ठीक है, अब कंपनी कहती है यार इतने मालिक नहीं चाहिए अपने को, मालिक तो हम दो चार लोग हैं यही काफी हैं, अपने को ऑनर्स और नहीं चाहिए अपने को, लेकिन बस पैसा चाहिए। तो कंपनी एक उसका दूसरा तरीका निकालती है, कहती है मार्केट से पैसा लेंगे लेकिन उनको शेयर्स ना बोल के उनको क्या देंगे, debentures देंगे। अब इसके फीचर क्या होते हैं कि शेयर्स के फीचर थे कि जो शेयर खरीदेगा वो क्या बनेगा, उतने परसेंट का ऑनर, मतलब किसी ने दस परसेंट का शेयर खरीद लिया तो दस परसेंट का वो मालिक बन गया बिजनेस का। लेकिन किसी ने डिबेंचर खरीदा तो वो मालिक नहीं बना, उसने एक प्रकार का उधार दिया है जहां पे उसको फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट से आपको ब्याज मिलेगा, मतलब फिक्स रेट का उसके अंदर इंटरेस्ट इन्वॉल्व होता है। शेयर्स में आप मालिक बन गए, आपका कोई ब्याज नहीं है, कंपनी कमाएगी तो आपको ज्यादा भी दे सकती है, कंपनी नुकसान में होगी तो आपको कुछ भी नहीं देगी। लेकिन अगर आपने debentures के रूप में कंपनी में पैसा लगाया है तो कंपनी की ये लाइबिलिटी है कि भैया ये डिबेंचर सपोज करो 12% वाला था तो हर साल आपको 12% का ब्याज जितना भी पैसा आपने लगाया है उसके ऊपर मिलेगा। तो यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो फिक्स्ड होता है। बस फीचर क्या है कि इसको ऑनर नहीं कहा जाता, ये एक प्रकार का आउटसाइडर है जिसने कि उधार दिया है किसको, कंपनी को, इन फॉर्म ऑफ debentures. ठीक है, तो ये भी एक प्रकार का उधार है। अब ये उधार जैसे शेयर्स हैं, ये भी लॉन्ग टर्म के लिए कोई देता है, बिजनेस में कोई पैसा दे रहा है इस तरीके से, या कोई कंपनी इस टाइप से पैसा अगर ले रही है तो ऑब्वियसली दो चार दस दिन के लिए तो वो ले नहीं रही होगी, वो लेगी किसके लिए, हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए। तो debentures हमेशा जो इशू किए जाते हैं वो किस, कब के लिए किए जाते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए इशू किए जाते हैं, शॉर्ट टर्म के लिए इशू नहीं किए जाते। चलिए सर, इतनी बात समझ में आती है, आते हैं अपने सवाल पे। तो करंट लायबिलिटी क्या बिल पेबल है? कह रहा है डू नॉट इंक्लूड, मतलब आपको इंक्लूड नहीं बताना, बिल पेबल तो करंट लायबिलिटी होता है, क्रेडिटर्स भी होता है, आउटस्टैंडिंग भी होता है, डिबेंचर जिसको मैंने एक्सप्लेन किया this is a long term liability, मतलब नॉन करंट लायबिलिटी, तो ये आपके करंट लायबिलिटी में नहीं आएगा, तो hence D is your answer. अगला question number 23, out of the following assets which one is not an intangible assets. आपको इनमें से बताना है कि कौन सा आपका इंटेंजिबल नहीं है। पेटेंट्स इंटेंजिबल होता है, इन्वेस्टमेंट्स नहीं होता, गुडविल होता है, ट्रेडमार्क होता है। तो बहुत ही सिंपल है कि आपका इन्वेस्टमेंट जो है यहाँ पे इंटेंजिबल नहीं है। अगला सवाल आता है at the end of the financial year, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। कह रहा है at the end of financial year during which sale of goods was worth 15 lakh rupees, मतलब कि साल खत्म हुआ और हमें पता लगा कि पूरे साल में जो हमने माल बेचा है, जो गुड्स बेचा है, वो कितने का बेचा है, 15 पीटी का, 15 लाख रुपए का। And the closing stock is valued at 1,40,000। जो आपके पास माल बच गया, जो स्टॉक बच गया, जिसको हम क्लोजिंग स्टॉक का नाम देते हैं, वो कितने का है, 1,40,000 रुपए का है। दो इंफॉर्मेशन है, एक सेल है और एक आपका क्लोजिंग स्टॉक है। कह रहा है दिस इज व्हाट, अब इस चीज को हम क्या बोलेंगे, इसको हम इवेंट बोलेंगे, इसको हम ट्रांजैक्शन बोलेंगे, या फिर इवेंट और ट्रांजैक्शन दोनों बोलेंगे, या फिर ना ही इवेंट बोलेंगे ना ही ट्रांजैक्शन बोलेंगे। तो आपको मैंने समझाया था, आपने समझा भी था और आपको भली भांति पता भी है कि इवेंट क्या होता है, जो कि रिजल्ट होता है ट्रांजैक्शन का, कॉन्सिक्वेंस होता है किसका, ट्रांजैक्शन का। तो सेल आपने किया 15 लाख का, this is what, this is transaction, ठीक है सर। और जो इस ट्रांजैक्शन के बाद आपके पास बच गया वो क्या है आपका इवेंट, ये हम भली बात ही समझ चुके हैं। तो इसके ऑप्शन में हम बात करें तो ये हमारे इसके अंदर दोनों बातें दे रखी हैं, एक ट्रांजैक्शन दे दिया और एक इवेंट दे दिया, तो इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, both an event as well as transaction. इसके अंदर हमारा इवेंट भी है और ट्रांजैक्शन भी है, तो 24 का आंसर हो जाएगा आपका सी। अगला सवाल, which of the following is the capitalexpenditure. Capitalexpenditure, revenueexpenditure को हम बिल्कुल ही बिंदास तरीके से समझ चुके हैं, आप आराम से बता सकते हो। कह रहा है आपने बिल्डिंग का रिपेयर कराया, आपने बिल्डिंग में व्हाइट वॉश कराया, आपने बिल्डिंग में कंस्ट्रक्शन करवाया, उसके लिए वेजेस पे किए, और आपने बिल्डिंग में क्लीनिंग करवाई। आपने समझा था कि किससे आपकी बिल्डिंग की जो कैपेसिटी है वो बढ़ रही है और किससे आप बिल्डिंग की कैपेसिटी को रिटेन करने का खर्चा कर रहे हो। आपने हर किसी में वेजेस ही पे किया है, हर किसी में आपने मजदूरी पे की है, लेकिन मजदूरी आपने किस संदर्भ में पे की है वो अपने को देखना होता है। आप रिपेयर कराते हो, वेजेस उसके लिए पे करते हो, this is what revenueexpenditure. आप व्हाइट वॉश करा रहे हो, आपका पेंट पुराना हो गया, आपने व्हाइट वॉश कराया, उसके लिए वेजेस पे करिए, ये भी क्या होगा आपका revenueexpenditure. लेकिन आप बिल्डिंग में कोई कंस्ट्रक्शन करा रहे हो, मतलब कि आपकी 10 फ्लोर की बिल्डिंग थी, आपने उसमें 11वीं फ्लोर बनाई, या उसके अंदर 4 रूम थे, आपने एक रूम और ऐड किया, कुछ भी कंस्ट्रक्शन किया, तो उससे आपकी वैल्यू एडिशन हो रही है, तो this is what, this is capitalexpenditure. और क्लीनिंग वगैरह कराते हो, routine activity, this is again revenueexpenditure. तो I hope the point is clear, the concept is clear, and if the concept is clear आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी सवाल अटेम्प्ट करने में। तो C is your right answer. अगला सवाल आता है कंसिडर द फॉलोइंग आइटम्स। अब ये कुछ आइटम दिया, ये सवाल थोड़ा अलग तरीके से प्रेजेंट हुआ है, इसलिए इस क्वेश्चन को आपके लिए रखा है। यहाँ पे आपको कुछ आइटम दे दिए, कितने आइटम है सर? 4 आइटम। प्रीपेड सैलरी हम समझ चुके हैं क्या होता है, एक्रूड इंटरेस्ट ये भी हम समझ चुके हैं, आपको मैंने एक्रूड समझाया था जब अनअर्न समझाया था, ये कोई इंटरेस्ट है जो कि एक्रू हो चुका है लेकिन अभी आपको मिला नहीं है, आपका रिसीवेबल है, मतलब आपको मिलेगा। लॉन्ग टर्म का, सॉरी शॉर्ट टर्म का कोई लोन है और बैंक ओवरड्राफ्ट है। आपसे पूछा जा रहा है इसमें से करंट लाइबिलिटी बतानी है आपको कि करंट लाइबिलिटी में क्या आएगा। तो प्रीपेड सैलरी आपने किसी को एडवांस में पे कर दिया तो आपका उधारी नहीं है, ये आपका क्या है, एसेट है। एक्रूड इंटरेस्ट जो कि रिसीव होगा, अगेन आपको किसी को देना नहीं, आपको बल्कि ये लेना है, तो ये भी आपका करंट एसेट है। लोन है लेकिन शॉर्ट टर्म का, इसलिए करंट लाइबिलिटी हो जाएगा, और बैंक ओवरड्राफ्ट तो आपका करंट लाइबिलिटी होता ही है। तो करंट लाइबिलिटी क्या है, ये दोनों। आपसे कह रहा है करंट लाइबिलिटी में क्या इंक्लूड होगा, 1 2 3 4, 2 3 4, 4 3 1 और 3 4, obviously 3 and 4 is your current liability. तो आप इजीली अटेम्प्ट कर लोगे, बस थोड़ा तरीका अलग था क्वेश्चन का, तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए जी, बचे हुए दो सवाल। पहला, goods used from stock of the business for business purposes are treated as dash, but similar goods used by proprietor for his personal use are treated as dash. मतलब कि कह रहा है कि सपोज कीजिए जो आपका काम है, आप क्या बनाते हैं, आप कंप्यूटर बनाते हैं, ठीक है सर, आप क्या बनाते हैं, आप कंप्यूटर बनाते हैं, तो कंप्यूटर आपका क्या हो गया, कंप्यूटर आपका बन जाएगा गुड्स। आप कंप्यूटर के बिजनेस में डील करते हैं। अब आपका जो बिजनेस है, आपकी जो फैक्ट्री है, उसमें आप कंप्यूटर बना रहे हो, लेकिन आपने अपना ऑफिस भी खोल के रखा होगा। क्या इस ऑफिस के अंदर आप कंप्यूटर नहीं यूज करते होगे? बिल्कुल सर यूज करते हैं, क्यों नहीं यूज करते? अब जब आप कंप्यूटर यूज करते हो और आप खुद कंप्यूटर बनाते हो, तो क्या आप किसी थर्ड पार्टी से कंप्यूटर खरीदोगे या अपने ही फैक्ट्री से कंप्यूटर ले लोगे?
ऑब्वियसली बात है, प्रेफरेंस क्या रहेगा कि हम किसी और को प्रॉफिट क्यों दे, जब हम खुद ही बना रहे हैं तो हम उसी को अपने बिजनेस में यूज कर सकते हैं। तो अगर कोई ऐसा गुड्स है जिसको आप यूज करते हो अपने बिजनेस के अंदर, तो उसको आप क्या नाम दोगे? तो ऑब्वियसली बात है this is a kind of what expenditure, this is what a kind of expenditure कि आपको जितना भी ये कंप्यूटर बनाने में खर्चा आता है, लेट से आपका कंप्यूटर बनता है पैंतीस हजार रुपए का और आप इसको मार्केट में बेचते हो पैंतालीस हजार रुपए का, तो आपने जब एक पैंतीस हजार का कंप्यूटर अपने बुक्स में ले लिया, अपने गुड्स को अपने ऑफिस में यूज कर लिया, अपने गुड्स को अपने बिजनेस में यूज कर लिया, तो आपका एक प्रकार से क्या हो गया, पैंतीस हजार रुपए का खर्चा हो गया, जिसको कि आप पैंतालीस में बेच नहीं पाओगे, लेकिन जो आपका एक्सपेंडिचर है वो पैंतीस हजार का हो गया। मतलब आप किसी और से खरीदते तो आपको कुछ पैसे पे करने पड़ते, आपने नहीं खरीदा, आपने उसको खुद ही बनाया है, तो आपको उस पर जितना भी खर्चा लगा वो आपके एक्सपेंस में आ जाएगा। और यही गुड्स जब आप इसी कंप्यूटर को अपने घर लेके जाते हो और अपने छोटे-छोटे बच्चों को दे देते हो कि लो बच्चों कंप्यूटर चलाओ, तो वो आपका क्या हो गया, पर्सनल यूज के लिए हो गया, और उसको हम क्या टर्म देते हैं, उस चीज को हम कहते हैं ड्राइंग, चाहे वो कंप्यूटर हो, चाहे मोबाइल हो, चाहे कुछ भी हो। तो अब यहां पे कह रहा है कि इसमें से क्या सही होगा, तो inventory expenditure, drawing expenditure, drawing inventory और एक्सपेंडिचर ड्राइंग। मतलब जो पहला वाला टर्म है ये क्या है, तो पहला वाला टर्म आपका एक्सपेंडिचर है और दूसरा वाला टर्म क्या है आपका ड्राइंग है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, D, D is your right answer. अगला सवाल, live stock includes, live stock में क्या इंक्लूड होगा, stock, goods, animal, life insurance policy. Exam में आया हुआ सवाल है, आपको बताना पड़ेगा। हमने देखा था क्या लाइव स्टॉक क्या होते हैं, वो स्टॉक्स जो कि जीवित हैं, मतलब जिसमें कि सांसें चल रही हो, जिसपे कि कुछ ना कुछ लिविंग सेंस में उसमें बात हो रही हो। तो हमने देखे थे जितने भी एनिमल्स होते हैं, पेट एनिमल्स हो चाहे किसी प्रकार के एनिमल्स हो, उसको हम क्या बोलेंगे, लाइव स्टॉक। जो लोग उसमें डील कर रहे हैं, मतलब किसी का काम है कि वो शेर बेचता है, मतलब सपोज शेर खरीद के रखता है, वो बेशक सर्कस का हो लेकिन शेर तो शेर है, तो वो शेर बेचने का काम करता है, तो उस केस में जो शेर है उसके लिए वो क्या बनेगा, लाइव स्टॉक, जो भी उसके पास बचा हुआ होगा। तो मतलब live stock means any animal, यहां पे बिल्ली हो सकती है, चूहा हो सकता है, डॉगी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो कोई भी एनिमल हो उसको हम क्या बोलते हैं, लाइव स्टॉक बोलते हैं। मतलब अगर कोई जीवित है तो वो हमारा स्टॉक नहीं कहलाता, वो लाइव स्टॉक कहलाता है। चलिए जी, तो this is all about the MCQs. MCQs के हमने सारी वैरायटी के क्वेश्चंस यहाँ पे कवर कर लिए हैं। आई होप आपको जितने भी कॉन्सेप्ट हम कॉन्सेप्ट में सीखते हैं और जब हम उसकी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं तो आपके कॉन्सेप्ट्स और डेवलप होते हैं, ठीक है। कई सारी ऐसी चीजें होती हैं जो हम अपनी थ्योरी में कवर नहीं करते, बट जब उसको क्वेश्चन से रिलेट करके देखते हैं तो हमारी कॉन्सेप्चुअलिटी जो है वो और ब्राइट हो जाती है और बिल्कुल कैसे क्रिस्टल क्लियर रूप में आपके दिमाग में समा जाती है। तो इसलिए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना अपने आप में बहुत अनिवार्य होता है, किसी भी लेवल पे, किसी भी सब्जेक्ट की बात करें, क्वेश्चंस आंसर की प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। चलिए, तो आई होप आपको क्लियर समझ में आ गया हो। अब आगे बात करेंगे एसेंशियल्स वाले क्वेश्चंस की, बट फिलहाल एमसीक्यू हमारा एंड होता है तो इसको यहीं पे हम रोकते हैं।